नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
blood cancer से जीती दो student की कहानी, बाहर घुमाने का बोलकर chemo कराते, अब एक doctor दूसरी को painting का शौक। हर साल 4 फरवरी को वर्ल्ड cancer डे मनाया जाता है। इसका मकसद है cancer के प्रति लोगों को जागरूक करना। cancer एक घातक और जानलेवा बीमारी जरूर है, लेकिन लाइलाज नहीं है। सही समय पर इलाज, पॉजिटिव सोच, उम्मीद और हिम्मत के साथ परिवार का सपोर्ट इस बीमारी को मात दे सकता है। इसी जज्बे से cancer को मात दी है भोपाल की अपूर्वा सिंह और मान्या दीक्षित ने। दोनों की कहानियों में कॉमन बात यह है कि इन्हें उस उम्र में cancer हुआ जब ये इसके बारे में जानती भी नहीं थी। अपूर्वा के जी टू में पढ़ती थी और मान्या दूसरी कक्षा की student थी। दोनों ने हिम्मत नहीं हारी, परिवार का सपोर्ट भी मिला। पाँच छह साल तक चले लंबे इलाज के बाद अब दोनों पूरी तरह से स्वस्थ हैं और सामान्य जिंदगी जी रही हैं। अपूर्वा एमबीबीएस doctor बन चुकी हैं तो मान्या नौवीं कक्षा की student है। अपूर्वा जब पाँच साल की थी तब उन्हें cancer डिटेक्ट हुआ था। अपूर्वा कहती हैं, कुछ ही दूर चलने पर थकान महसूस होती थी, कई बार बीमार पड़ने लगी। घर वालों को लगता था कि स्कूल न जाने का बहाना बना रही हूँ, मगर वह नहीं जानते थे कि मैं एक ऐसी गंभीर बीमारी की चपेट में आ चुकी हूँ जो जानलेवा कही जाती है। अपूर्वा कहती है, परिवार ने कई डॉक्टरों को दिखाया लेकिन कोई भी बीमारी का पता नहीं लगा पाया। इसके बाद करीबी रिश्तेदार के कहने पर पापा मुझे एक ज़रूरत फिजिशियन के पास ले गए। जब मेरी जांच रिपोर्ट्स आई तो doctor ने कहा कि मुझे लिम्फोसाइट ल्यूकेमिया है, जो एक तरह का blood cancer है। वह कहती हैं कि cancer का सुनकर परिवार सन्न रह गया। मुझे तो इसके बारे में कुछ पता भी नहीं था। तीन महीने तक मेरी माँ को इसके बारे में बताया नहीं था। पाँच साल तक इलाज चला, बाईस chemo इंजेक्शन लगे। अपूर्वा का इलाज भोपाल के जवाहरलाल नेहरू cancer अस्पताल में शुरू हुआ। अपूर्वा ने बताया कि शुरुआत में मेरा शरीर कीमोथेरेपी को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था। doctor ने पहली रिपोर्ट देखकर परिवार वालों को कह दिया था कि इस बच्ची का बचना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन पापा ने कहा कि वो ट्रीटमेंट जारी रखेंगे। एक महीने बाद अचानक मेरी शरीर ट्रीटमेंट को रिस्पॉन्ड करने लगा। कीमोथेरेपी ट्रीटमेंट को लेकर अपूर्वा का कहना है कि ये मुश्किल दौर था। कीमोथेरेपी आपको मानसिक रूप से तोड़ देती है। कीमोथेरेपी के साथ मुझे स्टेरॉइड के डोज भी दिए जाते थे, जिसकी वजह से मेरा वजन काफ़ी बढ़ गया था।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
शिफ्टिंग की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो आप देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.